चनंद आदंद मउचे निनंद सहाँ करम तर्त पद बिंद पद नमियो सेत सुखाँ गुरु वेशिर गुपति गुपति न्याद सहकाँ तारण तरण समत्मु गुरु संसार इवाँ धम्जु तव जिन्वरिनी अर्थति अर्थे जो भैवे नाशिप भवजू मुनौ ममलियानि पर्दौ देपु गुरु को धन को साची को वारमान उश्कानौ श्री मंगराची तो साराजी मनस्य ममिलं मैं गूर्ति न्यानं दोवं लोका लोकि सयं सुरं चा सुरियं सुन्दं सहावं सुरं बोलिये चुविस खणा जी रन्था दी राजी भीशी चैए अचायर प्रुबा सद्धिवत आर्थ अंग्राशा जी मनाजी की चैए अपना वांचन हो गये था आठ नंबर के सूत्र ता जहां अचायर प्रुबान ने चुविस इस्थानों का वर्णन करते हुए उन चुविस इस्थानों से मुक्त होने का मार्ग बताते हुए कहा था उत्पत्ती खिपत्ती के तो संसार का सुभाव पर्याय का सुभाव उत्पन होना और खिपना है लेकिन आत्मा का सुभाव मुक्ती में रमण करना है आत्मा ज्यायक ज्यान सवरूपी है एसे ममल आत्म ज्यान सभाव को गहन करने से सारे कर्मों का उत्पन होना बिले हो जाता है आत्म सभाव का भोग करने से कर्मों का भुकतान बिला जाता है अपने ग्यायक सभाव की दिष्टी आत्म सूर्य समान केवल ग्यान सभाव की दिष्टी परकट होने से संसार की सरण और संसार में जितने दुख हैं वो पिला जाती है यह अपना सुबह तक के किरम में वाचना हुई थी सूत नंबर आठ तक अप आर्ट नंबर के सूत के बाद आचार ओवन मुक्ति का सुद्ध मार दे रहा है जो पंचार्थ है बस मुक्ति का एक ही मार है पंचार्थ यह 24 रणा में उर्डुपेंट पंचार्थ की साधना कहीं यह आचार्थ रमसा पंच अर्थों को साधने का ग्रंथ ही तो यहां अच्छा रोगन नो और दस नंबर के सूत्रों में फिर से पंच अर्थ की महिवा कर रहा है इसके पहले चार और पाउच नंबर के सूत्र में कहके आया था जा अब यहां तर्फिस, नौ और 10 मंपर के सूत्र में इसवेस्ट कह रहा हैं कि मुट़ि का एक ही मार है। इन पानच अर्थों की साधना इसकी उत्पत्ती है उसकी ख्यपत्ती है परियाय की उत्पत्ती है परियाय की ख्यपत्ती है लेकिन मेरा जो अर्थ शरूप ग्यान केवल ग्यान में मुबल सुभाव है इसकी न उत्पत्ती है न इसका दर्सन सम्मिक दर्सन है इसका प्रितीती में जूलना इसका ग्यान ग्य इसी को जानना जान अर्थ है और इसी परिपूर केवल ज्यान में प्रकट कर लेना प्रेश कि एसे पांच अर्थों की महिमा को यह अचात अरंत्रंदे प्या रहें नो और दस नंबर इस प्लारिए इन पंच अर्थों की प्राप्ति से क्या होता है उत्पन कम विलियम जितने के कर्म उत्पन होते हैं उत्पन होने वाले सारे कर्म हला जाता हैं है यह पंच निम करनधी पर की इसमार्ग का अनुवोदन करके, वो इसे अपनी जीवन में उताने कोषिश करेंगे। अपने आत्मनुभाव का विसे वणे ये पढ़ती हैं, जो आचारणगारण स्वामी जी इन गाधाओं में कहे रहा हैं, हें पढ़ती हैं अपने आत्मनुभाव का, अपने सवा के श्रद्धान का इसी भावनाव से सुनू आचार भूवन कहे रहा है क्या अवनम उवन न्यान रंदम उत्पन कम विलियम आचा घारंड स्वामी का कहेना अवनम जहां उत्पन अर्थ स्वानुत में आता है खुरू सा County अर्थ जहां जीप को आत्मनुवूती का उदेँ होता है उवन न्यान रम्नम जहां जीट को स्यम में अपना उत्पन और अपना वीत्राक सभाव अनुवव में आता है ग्ञान सभाव की रमणतार पकड़ होती है तो उत्पन कम विल्यम, सम्मिख दर्शन की प्राप्ति होते ही कि सारे खर्म उत्पन होना है बाला किול होने की तेर भास है कंदो कि अाशयर खरत आपको पार्म खरतमन होने की देहर रहे बस कि तो फबन नार्थ एक बार अपने एंतर आत्मा में अपने वीतराक्तत्स हैकार होने की कि तेर एन वार की हैं सब्सक्राइब करनी जो एक वार अनुभूती में प्रकट तो करो वखवान आत्मा एक वार अंतर हिर्दे से अपने उप्योग में सीकार तो करो कि उत्पन अर्थात स्वानुभूती में मेरा सुभाव शुद्धात्मा ही में हूँ इसे एक वार अनुभू तो करो उवनम एक वार तो उत्पन करो क्या अवंकार में अपने वीत्राप तर एक वार स्वानुभूती करने की देर हैं एक वार बस क्या होगा एक वार स्वानु जी जे आपन अपने स्वानभुती का मार्क बनाएं अधुआर्ट को प्रकाट करके अपने बीत्राकचार्यत्र को अपने अधॉडू अधू म parody निए तो कल्यानि होगा तो कर्म लाएंगे वह वर्य कढून हो जाए रहा है섯 एज भी क्रम का बत्ता हे खात करो को मंचहर्थ कि चर्चा कर रहा है कि यहां से घर्ण करो अर्थ है धन को अर्थ मांते हैं अबने कल भी उधार नहीं मांते ऑर पुर्ट परिवार को मानते हो पुत पुत परिवार जिए सजोंक्त इनको इनको बूस्यों बूद अपन अर्थ मानते हैं नशुक्रियाँ मेहते हैं अबन काल में जह इसे हैं राजमार मुक्ती का मार कि उत्पन अर्थ अपना प्रियोजन भूठ तन्त जोपने दिश्टी में आएगा ज्यायक तन्त भगवान आत्मा का अनुभाव जब अपने अंतर में आएगा तम कर्मों के च्छे होगा उब भएया मन मानी करते रहे सुप का असुप करते रहा है उपियोग पर में लगा रहा है तो तीन Currently आत्मा का रंवाल किरन करो अगली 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 देखा अगला इस नुद नंबरसुट्र करें कि अगली लाइन क्या की शयुक्राइब Springs उवन हितकार न्यान रवड़म, नोनमबवसूत्र, अगली लाइन देखाओ, उवन हितकार न्यान रवड़म, उत्पन अर्थ सहें, हितकार जो सम्मेक ज्यान उत्पन होता है, हितकार अर्थ, उत्पन हर्थ सहें, अर्था सम्मेक दरसन सहें, हितकार जो सम्मेक ज्यान का सहे होता है ज्यान की जो रमणता होती है ही यार एसे सम्यक ज्यान के चिंतन से एसे आत्म चिंतन से अर्था एसे सम्यक ज्यान से कम विल्यम का इसे कर मिलाएंगे सम्मिक दर्सन सहिट जो सम्मिक ज्यान प्रकट होता उत्पन अर्थ सहिट जो हित्कार अर्थ प्रकट होता है एसे उत्पन हार्थ हित्कार अर्थ सहिट ज्यान रमणम जो ज्यान की रमणता प्रकट होती है यार कम बिलियम भिया एसे हितकारी ज्यान के प्रकट होने से एसे सम्मिक ज्यान के उत्पन होने से सम्मिक दर्सन साइंस सम्मिक ज्यान के उत्पन होने से कम बिलियम कर्म बिलाते हैं आचार गुवन का कहना है सम्मिक दर्सन के उत्पन होने से कर्म बिलाते हैं सम्मयक दर्शन ज्यान के उत्पन होने से कर्म इलाते हैं युथ भी कि इन कर्म चूटना है या इनने युथ कहा अपने ऊपन करो अपन Сवयओं copan करो और्ट मुद्धुण क्या जीव आत्मा अपने आत्म सभाव का लेता है उसके ज्ञान को दो दिशा दिखाई देती ही फिर एक कर्मधारा की और जाने रूप पेड़ में दिखाई देता है और एक आत्म शक्ती की और आत्म सुरती रखने की और आत्म पितीती रखने की और अपने यायक तक्तिके पुरसाथ करने की और दो दिशाएं दिखाई देती है अब हितकारी यान का कि लाएगा कि कर्मों की और जाने रूप जो प्रवर्ती है कर्म धारा रूप परडवित होने की जो प्रवर्ती है उस प्रवर्ती को छोड़के जो ग्यान चेतन नहारा चल रही है आत्म ध्यान की जो धारा है अपने आत्म तत्की जो प्रतीती है अपने आत्मा के कल्यान करने वाला जो म ढ़लने वाला ज्यान ही आग वहितकार ज्यान है और यह से हितकारी समय ज्यान की परकट होने से कम कर्मशे करना है क्वेश ओंगे मंदिर आने से सही में मुक्त होना है इस जीवन में कल्यान करना है आत्मित करना है या किरिया करना है सही मता लक्ष का है का आत्मित करने का सही मैं आत्मित का लक्ष है प्रतिती आत्मत में शद्द चैतन में निरावरण ग्यायक तत्त भगवान आत्मा हूँ तुम्हाई आत्मा सुख क्रिया कांड में मिध्या लिंग में आगम से गुरुत आचरण में और अपने वीतराख तत्त में भिन्यता करना जानती सतत्त का शर्दान क्या सही है क्या उचित क्या लुचित क्या यथार्थ है क्या मिध्या क्या सम्यक्त है क्या माया दोनों भेत को जानती है है क्या है ग्रण करने यो क्या है इसके भेत को जानती है जानते हो कि अपने लिए ग्रण करने यह क्या है कल्यान का ऐसे होगा और है क्या है इस संसार की माया में घुमाने वाला क्या है एसे हिद और अहिद के बिविक को जानते हैं अपने श्रद्धा को बचाना जानते हैं कहीं भी सार फूट जाते हैं आगम जिनेन भगमान की वाणी में जो बस्तु सरूप आया है अचारत आरंग स्वामी जो बस्तु सरूप के रहा है कुंद कुंद आचार योगंद देप परमार्त प्रकास जीवन में चारित रुप प्रकास आने वाले अम्रित्त चंद आचार जी योगंतुद लेब इन महान आचारियों ने जो वीटराक्ता का सुभाव का है कियो वीत्राक्ता सुभाव को जानते हैं हित्ध और अहित्ध में चलके आत्व ठान होता है और यो कौन सी दिश्रा में चलके आत्मा को पतन हो देखो घे रहाए Guru में उसे अपने निश्टा का कल्यान हो लिए इन इन किसी मिठ्ठै लिंग की धर्माना किसी सुब आच्रण को धर्मान लिया तो वो ज्ञान कर्म को छे करने अपारण नहीं ज्ञान मिठ्यात सहे अनंत कर्म के आश्रव का करण मुने हैं यार कम बिलिया मात आत्म हित करने वाला जो ज्यान है जिस सुभाव के ओर ढलने वाला जो ज्यान है सर्वक के बचनों को सीकार करने वाला जो ज्यान है उस हितकारी ज्यान से कर्मों का बिले होता है अब यह आप बताओं आपका ज्यान हित को जानता है या हित को देखो आचार फियोंट का उत्पण हितकार सम्मिक दर्सन सहित् जहित्कार अर्थ में प्रकट होता है उनका ज्यान रमण करता है कहा । न्यान रमणạo लिंग ही हैतकर होता है हूं पहले उत्पण अर्थ आठससने कहा सम्मिक दरसन होने से अनन्य संसार का विले होता है सम्मिक रियान होने से बहुत хоч मर्यारा सीमित हो जाती ही जैसेň सम्म knapp ज्म्हित जित उत्पन अर्थ हिदकार अर्थ सहित जो अपनी आत्मा का सहिकार gynunda सुभाव में जो आचरण होता है उससे सहिकार इर्थ की उत्पति होती है अधा सम्यख चाहरच के अगत्पन होने पर कम गल्लम को सम्यख दर्सन सम्यग्यान सहिट जो न्यान चर्णम ज्यान का अपनी सुभाव में जो आच्रण है उसका नाम चाहरच चारित्र कुसे कहो गया चारित्र को अपना विशे बना लो आगे की गाथा में अभी आजी आ रहा हमा रुक जाओ अभी यहां अजारवण के रहा है उवण सहार न्यान चर्णव और उत्पन अर्थ हितकार अर्थ सहिध जो आत्म सुहका सहिखार होता है उस उष्जाण में आच्रण का नाम क्या है चारित्र और इसे सहार इसे चारित्र के उत्पन होने से कम गल्ञड़ कर्म गली जाएंगे। इसमें तीन अर्थ की चाहिचा हो गई है, कौन-कौन से? अत्मन अर्थ से क्या होगा? अत्मन अर्थ के बिकट बने से क्या होगा? सहिकार अर्थ से? सहिकार अर्थ से छह होंगे, और हिदकार अर्थ से? दिखाई नहीं देंगे, दिष्टी में नहीं आए. इस सम्मिक दर्सन ज्यान चारित्र की वहिमा भी है। मोग शुमार में चारित्र कपड़े उतारने का नाम नहीं है। यदि आप आत्म ध्यान में लीन हो और जगत के सारे प्रपंचों से दूर हो तो जिन साशन में चारित्र को स्रीकार किया गए। कि आप रंचमार में सौपराग या सौपराग की वर पर्यडवित हो रहा ह। तो उसे वीत्राग जिन महार में हर्म चारित्र स्रिप्ण। साधू का एक ही घर में साधौ, साधू यंदा. फोठीप्राग गुरू आने साभका चार्चिय में कहा, वहिए सादू कौन जो आत्मी तत्ल को साद है इसके पास एक काम हो सभाव सभाव जो साद है जो सादना में रद हो इसकानाम सादू और इसे सहकार हर्थ आत्मा में उत्वन चारेग के प्रकट होने से तो कम 6 होते हैं यह 24 थड़ा जी है यह परिणामों की विशेश निर्मलता के फातन चलेगा उवन नंत जान न्यान उवनम आत्म ज्यान प्रकट होते ही जान सी अर्थ जान अर्थ उत्वन नंत जान न्यान उवनम जान अनिष्ट बिलियम जितने भी अनिष्ट है जितने भी आमंगर है पुस्सा बिला जाते हैं अब बता बिलिया यह तो अन्वोद ना करने का विसे हैं कि जो गुरुम गांज की गाता है यह इतना गहरा है इतना गहरा है यह सूत्र इसमें आचा तारण स्वामी ने पूरे मोक्ष मार को हतेली परक्ट के दिखा दिया पत्पन अर्थ क्या है? हितकार अर्थ क्या है? सहकार अर्थ क्या है? यह तो बताय बताया ववन नंत जान जहां एसे अंतर आत्मा ग्यान प्रकट होता है जहां ऐसा अंतर आत्म सभाव जानने में आता है जान अर्थ जहां ऐसा ग्यायक सभाव अपनी जानने में आता है ज्यान उपन्दम जहां ऐसे ग्यान का उदे होता है जानम जान सी अर्थ के उत्पन होते ही अनिष्ट अनिष्ट बिला जाते है अनिष्ट क्या है अनिष्ट किसे कह हो गया अनिष्ट क्या है जो भी अपने इश्ट सभाव से विप्रेत है जो भी ज्यायक सभाव से विप्रेत है चाहे वो राग हो चाहे द्वेश हो चाहे परपदार्थ हो चाहे सुपकिरिया हो चाहे असुपकिरिया हो कोई सावी कुछ भी परिणाम हो अपने ज्यायक तर्थ आत्मा से छोड़के जो कुछ भी है अपने वीत्राख चेतन कर त्वगवान आत्मा को छोड़के जो कुछ भी है वो सब सब अनिष्ट है और आचायतारण स्वामी को कहना है अबन्नम नंत जान जहां एसे आत्पन हो का उदे होता है जैन सी अर्थ उत्पन होता है नियानवनदम ऐसे ज्ञान के उत्पन होने से जым सी अर्थ के प्रकट होने से अनिस्टमपिलिक सब्च़ पे तो दिन एक मैं यह जो गाता के समझाने की लिए उप्श है इस की साधना की अनिभूत नहें की जा सकती है आ और स्रद्धान मजबूत किया जा सकता है। क्या सम्मेख दर्शन क्या है? इसकी अपने अंदर परख की जा सकती है। सम्मेख ज्यान क्या है? इसकी परख की जा सकती है। और जब जीप को सम्मेख दर्शन ज्यान च्यान की सची परख हो जाती है, तो फिर वो कहीं बटकता। फिर वो सच्चे देव गुरु सास की सरण में आता है फिर वो वीत्रावी भुवन्तों की सरण में आता है तो जब है सच्चे सम्मिक दरसन ज्यांचारित को जानता है तब उसे पता लगता है वह यह सारी सुख्रियाय अनिष्ट हैं सारी असुख्रियाय अनिष्ट हैं अपन होता है कि अहो मंगल का कारण तो मेरा निज्व आत्म दर्सन है अहो मेरे लिए इस्ट और हितकारी तो मेरे केवल गयान में सुभाव है जिस वीत्राख तक्त को भूल के जो समय में सुपकिरियाओं में लगा रहा था जो उप्योग में असुप पुन्द पाप में लगा रहा जो समय सर्वक के बचनों को सीकार करने के लिए था वो अपने मात थोड़े से मन के रस के लिए थोड़े से सुपकिरियाओं के लिए थोड़े से दिखावे के लिए या थोड़े से किसी से प्रवावित होके अपने इस बीत्राख मार को छोड़ दिया और अपनी मन मानी कर होगे तो पता है कां से भटक गए अबंसे अपने हिस्स से वह Hoje कोई कोई को दुकान का रह साता है दूपान का Cash मंदिराने का रश तो मंदिर के सुब रसमें भटक गया लेकिन भटक तो गये लेकिन अप लोड के कावारा हूँ यह बता ओवन नंत जान ज्ञान उद्नम गुरुमाज कह रहे हैं आत्म ज्ञान का प्राप्त कर रहा हूँ यह बता मुक्ति का मार कब प्रस्ष्ट कर रहा हूँ यह बता हूँ इस मनुस्व में कल्यान करना चाहते हो यह ब्रमण वास्ता में आचा तरण सोमीरे निराडंबर पंद निराडंबर कुल और आडंबर हो से रहे क्रियाओं से रहे यह जो जिन शाशन में महावीर भगवान की सुद से सरल्दाइं प्राप्त वीए तो भी इस देशना को प्राप्त करके आचायर मुपन की वाणी को घरन करना चाहते हो या फिर जग की मिठ्या मानता हूँ में फ़े चारों तरफ मार आडंबरों किरिया Перв इस जग्टी मित्या मानता हूं में लोग मूर्ता का पलंग करते हुए अपने आत्मों को पतन क्यों ले आना चाहिए यह पता, नेड़े कलने पक क्या नेड़े मित्या मानता हूं में किरियाओं में अडंबरों में, सुवसुभाओं में यह चक्राना है या मुक्ति का सुद्ध मार्क प्रटट करना है इस भव में भव भव की पीड़ा को मिटाना है या इस भव में और भबांतरों के दुखों को मानते हुए दुलगती में गबन करना है क्या करना चाहते है मुक्त होने की भव लाओना सच्चा सम्मेक्त मार गरन करना यह वाणी क्यों नहीं खुलते हैं तो यह अम्रित क्यों नहीं पीते गुरुमाज करें अब वन नंत जान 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 अरे जान सी अर्थ के उत्पन होते ही अनिष्ट विलियम इस मिठ्ध्य शर्था है यह जो सुप का रस है यह डुकान का जो रस है मोयय का जो रस है कि अनिष्ट बिला जाए तत्काल बिलाएगा उवन पे पयम्च ल्यान ममलम यह बे अर्थ की बात करते हैं जहां अपना Pacific ममल सभाव जानने में आता है पयम्च यह से अपने Pacific को प्राब करने से कम生 डь कि काई से कर्म बिलाई नहीं और वन्नम पे पयम कौन सा पत चा न्यान ममलम अपने ज्ञान में ममल पत के प्राप्त करने से कौन सा पत पाना चाहते है अच्छे एक बनाता जीवन में कौन से पत की लाल सा है मैं सादू बनूँगा मैं घर छोड़ूँगा या मैं दुकान चलाऊंगा मैं मंत्री बनूँगा कौन से पत की भावना या यह देखो गुरु माज क्या अपने केवल ग्यान में ममल पत अपने वीत्राप पत को पाने के क्यों भावना हुई पे पयम पे पयम चा न्यान ममलम अरे मेरा परमपाज मेरा ममल ग्यान सभाव है पयम चा इस पत को पाते ही कम विलियम इस पत को प्राप्त करते ही कम विलियम अरे जैसे ही अपने अरियंति सिंध्य पत को जाओगे जैसे ही अपने परंपत का अनुभाव करोगे जैसे ही अपने ममल ज्यान सभाव का अनुभाव करोगे तो आचार ममन के रहे हैं यह ममल पर प्रकट होते ही यान में ममल पत का अनुभाव होते ही कम बिलियम तकाल सारे कर अगला जाएं कभी एसे पत को उत्पन करने की भाव नहीं होती है जिस पत को पाने से ततकाल कर्मों कर्षयंता है कि देखो सूत्र पड़ों वन्नम पेपयं कौन सा पत क्या पाना चाहते हैं अच्छा न्यान मम्लम ममल पड़ को पाना चाहते हैं न्यान में अपना ममल पड़ पे मिलते ही क्या होगा चाकम बिलियम जितने भी कर्म है वह अरे भग्वन आचार वुमंतों की बाणी सुनके कम चांब भावना तो भालो क्या देशंपरंपर मेरे अनुभावम से उत्पन अमवाद भटक रहे हो कितने समय से चंसार में आचार वुमंतों की कर्णा देखके इसे परंपत का अपने ही सुभाव का वर्णा सुनके कम से प्रभाविक तो हो जाओ कि पाने योग तो ये निदी थी लेकिन हम करा भटक रहे हैं जिकार करने योग तो ये अचार वुमंत की वानी थी और वन्नम नंत सुखी कितना सुखी सुभाव अपना अपना अपने अनंत सुखी सुभाव को अपन करो खिपनम अपना चाइक अनंच तुष्टे में जो खिपन जो अपना सुभाव है चाइक सुभाव है एसे अनंत सुखी सुख सुभाव को अत्पन करो क्यों क्यों अत्पन करें गुरुमाद कमस सुभाव बिल्याम जो जो कर्म के भाव अत्पन हो रहा है ना जो आश्रवबंत के कार अपने चाहिक सुखी सुभाव अपने अक्षे सुभाव के अलुबाव के अत्मिक सुख के प्रकट होते ही स्वासुखिस Sukhy स्भाव अपना स्वयं का जो आत्मा का आनंद है जो सवाक किया वान स्वा में जानने वाला स्वा में देखने वाला जो अनंत स्व organiz इसे च्शयक स्वाव के उत्पन होते ही कमस्व घावकर्म के भाव चल रहे हैं वो सारे भावकर्म सुखी सुभाव की अनुबन करते हैं स्वाक्रत जानानहार देखना आत्मिक आनल के रस्य भराओं ऑवन्नम नंत विशेष न्यान रमणम भग्वान एक काम करूं क्या पवन्नम नंत विशेष न्यान रमणम अरे तुम तो अनंत विशेषताओं से अरधत अपने ग्यायक सभाव में अपने ग्यान सभाव के रमणतों तो पिकट करो क्यों गुरुमाद कमस नंत विल्यम जो अनंत कर्म अभी आश्रव रूप आ रहा है नहीं अभी भी कर्मों कहा दो रुका धरी ना है जो अनंत कर्म आश्रा वुरूप तो में दिखाए ले रहा है कमस नंत बिलियम वो अनंत कर्म भी सत्ता जनित अनंत कर्म भी छे यह मत सोचो कि भाईया आपन ममल सुभाव का आश्रे ले रहा है ज्यायक सुभाव का आशर ज़रा है भही अभी सत्ता में तो अनन्त पढ़े वो सत्ता जने तो जो द्रवकन पढ़े न वो भी पिला जाए आत्म अनुवाव एक एसी वस्तु है अपने विशेज ग्यान सुभाव के रवणता एक एसा रत्न है अपने ज्यायक सभाव की लीनता एक एसा मर्म है, जिस मर्म के प्रकट होने से, जिस धर्म के प्रकट होने से, कमस नंत बिलियम, अनंत आश्रा गुरूप जो कर्म पड़े हुए सक्ता में, जो सक्ता लेकी पड़े हुए है, उन कर्मों का भी छे हो जाए, द्रब कर्म भी बि विस्वास्त तो करो Чер تशहिए अपने ओक्या आध शुपाँ गर्वनता पर विस्वास्त तो करो तारंतरन दीब कीज वानी पे ओवन रवन ते विशेष्ता लिएख लैंत विशेशता से अपनी ग्यान सुपाँ के रवनता तो कैटकरआ एक अच्छा गुरुदीप की जबाणे का विश्वास होता है अपन कर्म चार कर्चे करने के लिए करते हैं 108 बाद मन्त जब आप माला सरकान सबुपियों के बगवान स्वाकिल लक्ष से है तो कल्यान का कारण हो सकता लेकिन आचार मुवन के रामिया अनन्त कर्मों को विलाने वाला ववन नन्त विशेष न्यान रवना विशेषता से अपने ज्ञान सुभाव के रवनता ही अनन्त कर्मों को चेह कर सकते है एक ही एक बात को गुरुदेप कितने प्रेम से कह रहा है कितने बार बार कह रहा है कितने अच्छे से इस्पष्ट कर रहा है जैके भीया क्या वो अपने को बात चू रही है देखो अगली अगली पंगती देखो आप तो जम-जम कम उत्पन जहां जहां कर्म उत्पन होते हैं असेश रम्णम जो सेश थोड़े बहुत कर रहा है थोड़े बहुत यहां तत्त चर्चा करते समय भी ज्यान की वारता करते समय भी असेश रम्णम भहिया अभी थोड़े देर के लिए आत्मा को भूल गाए या फिर आत्मा की इस्मरति चली गई भहिया क्या हो गया थोड़े सेश कर्म बंध होने लगे यहां वहिया सुपयों में लगा है को करण करंम होने लगे जम जम उपन असेश रम्णम जो थोड़ी बहुत कर्मों की रम्णता बच्ची भी है यह थोड़ा बहुत कर्म को आश्वा बचा भी है करते ही वह भुठवाब्स करने शेश कर्म चिंता क्यों करते ही, जो थोड़े भूठ कर मों का आश्रम चल रहा है, जो थोड़े भूठ कुर। आश्रम चल रहर है, ये थोड़त जो संसाहर का सेश बढ़नमन बचाना थोड़ा सा कि लगे कि थोड़ा वह जो आश्रवबन्थ हो रहा है वो भी जैसे जैसे ज्यान सभाव कि रवनता होगी जैसे जैसे अपने ज्ञायक सभाव अपने दिश्टी में आएगा तंप बिल्यम वेसे वेसे वह बिला देजाए इसलिए कर्म उदे की चिंता करम के आश्रावण की चिंता कितने जिरे आत्मा को भूल गाए ये चिंता मत करो आत्मा की सुरती कितनी ज़्यादा रख सकते हैं ये याद करो आज दुख में जीवन निकालो मत पगवान कितना समय बीद गया अज्ञानता में ये भूल जाओ कितना समय बूल गये कितना समय दुखों में बीद गया कितना समय अपने आत्मा के विस्मरणा बीद गया ये भूल जा जो गया सो अब उसे बापिस नहीं लाया जिसकता उसका दुख मनाना से कुछ नहीं होगा गुरुमात के जम जम कम उवन असेश रमणम अरे थोड़ी थोड़ी अभी कर्मों की उदे की धारा बची है तो भाया अभी उपयोग उन कर्मों रमण भी करता है लेकिन चिंता मत करो चिंता और आधा उसकंषा जम जलाया जाईगी कब कब जम ज्यान सुभाव में रिवनाता प्रकाण वी क्या जाएग्षै ध़्यांस कर्मों की रावनता भी अधा जाएग्षै विस्वास कर्म ने यह एक है और डो यां प्या या या कि ध्यान है है फिल कर Nelson सभाव रमनता करने यो ज्यान सभाव हुआ जी आप इसमें रमन करो और कर छे गुरुमाज की गायंटी कितना निर्वे करती आप समझ नहीं सकते कितनी निर्वेत आती है आप साधा खोते तो समझते कि कितना निर्वे करता यह सुत्र कि कह रहा है जो थोड़े बहुत बचे हैं जिनमें तुम रमन कर रहा है उनकी चिंता मत करो थोड़े भोती हैं वो पलाग चबकते ही काया बस आप तो तत्त की रुची ज्यान सभाव की कर format क् पर देखो इमान्त कर्म का अत्पन हो रहा है देखो अगले सूतर में अन्मवयम तंधन अव्लम अरे तुम तो अवलवली सुभाव अवलवली ज्यान सुभाव के अनभूर करो कि ज्यान नंथ अर्वान अपना ग्यान सुभाव अपने अंतर में है तम अन्वोयब बश्याफ अवलवली जयात सुभाव के नंबोलआ करने से बिशे ये जूताँ इंद्री के जितने बिशे है न अवल परके लिए कुछ नहीं करता वली अपने लिए सौ पुरसार अनंत ज्यान की शक्ति से भरपूर अन्मोयं तम ज्यान नंत अवलम एसे अवल वली ज्यान सुभाव की अन्वोद्ना करो एसे अवल वली ज्यान सुभाव की अन्वोद्ना करने से विसनस जो विसे हैं इंद्री विसे भुग विलास सोयम से मिलाएं गे जीवन भर आप निएम लेते रहाओ भीया क्या निएम लेते रहाओ कि हमों दूर ताइम नहीं एक सदब्सक्राण करने वाले नहींutar लेक merging क्या करें एक टाइम करें इस से करनी बिलाएं फिर भीया क्या दो टाइम भुजन करने से कर्म बिलाएंगे नहीं दो टाइम भुजन करने से भी कर्म ने बिलाएंगे फिर कर्म का ऐसे बिलाएंगे यही विश्वास करना हुआ यह अज्ञानिजी जगत के अंदकार में करिया करकर सोचता है कि कर्मिश की हो जाएं कि सदाचार में जीवन होना ही चाहिए यह तो अच्छी बात है लेकिन सदाचार के नाम पर 춤 और अधिक को अधिक किरिया का पाल लो वो नहीं हो नुए ज़य क्यों किरिया अधिक क्या है यदि हम एक time है उप्योक तो भशोव भाव में रॉवाव में रहा होगे ना तुम यह बताओ कि यदि उन्हें तुमने रिक्सायम लिया है तो तुम्हें सुरत वड़ी है नहीं पड़ी तुम्हें अपने आपको सीमित किया है तुमने कोई निया मालो तुमने कोई ब्रत लिया हमने क्या ब्रत लिया था कि अब एक टाइम बोजन करने में जाता था बोजन जाता था भोजन के भिकल्पों में जाता था किया वो विकल्प खतम ने जा वो विकल्प खतम गोई महां आत्म तकी सुरती आई तत अभ्यास में समय गया स्वाध्याय में समय गया वितन में समय गया, सो आत्म अवलंबन में समय गया, तो आचारवन कह रहें, तो मुक्ति का मार, भुजरी भीया, आपने सें भोजन नहीं किया और उप्योग, कल क्या भोजन करना है, इसमें ही लगा रहा, एक टाइम करना है, तो कितना ज्यादा करना है, इसमें ही लगा रहा या फिर एक टाइम भोजा चोड़कर टीवी देखने में लगा रहा तो फिर क्या होगा कर्म बिलाएंगे या बढ़ेंगे बढ़ेंगे ना जी आप कोई भी संकल्प लेते हो कोई भी नियम लेते हो तो आप अपने नियम के पीशे देख लो क्यों आप छोटा सालव नियम ले रहा हो छोटा सालियम ले रहा हो तो उस अनुरुप आपका आचान क्या है लोग क्योंकि ये मोक्शमार्ट के लिए उठाने वाला है नियम ब्रत संकल्प जीब को उपर उठाते हैं अपनी चेतन शक्ति की हो इनको भी लेके जीब मूर्चिदी बना रहा है पापी बना रहा है अज्ञानी बना रहा है क्रियाएं करता रहा है तो भी इनको लेने कर लाब किया कोई भी छोड़ा सा भी नियम लो उसके अंदुरूप आच्रण तो होना चाहिए थोड़ा बहुत तो होना चाहिए इसलिए कि आप कुछ भी ले रहा हो कोई सामिस अंकल दे रहा हो पहले आप उसके पिशे अपना प्रियोजन तो सिंद्ध कर रहा हो कि हम प्रियोजन क्या है इस अपना अपना प्रियोंजन है कि सदा्चार में जीवन अपनाने के पिछ प्रियोंजन की असोभ पापों से जिए बात तो ठीक है भाईया, ये भूमिका का पडशार्त है, छोते पुनस्तान की भूमिका का पडशार्त है, लेकिन अब आपने ले लिया, एक टालिंग हुजन करने का नियम ले लिया, भाईया अब आप सदाचार से उपर उड़ गाए? अब इजि आप सदाचार से उपर उड़ गए, मालने आपने भ्रह्म चर्वत ले लिया, इंग FRED आप सदाचार से उपर उड़ गए, तो फिर आपका भ्रह्म सोभाब में आचरण दिखा, ग्यायक तत्य में आचरण दिखा, छेतन तत्य की पृतिति दिखा, इजि ये नहीं का रहा है कि जो आपने भूमी का घरण करी है जो आपने पन लिया है उस पत की जिनागम एक मर्यादा है कि हमने सब्सक्राइब पेने हैं जिनागम इसकी मर्यादा है यह वह मर्यादा गई सब क्षब अपने अपने मर्यादां को अलंगन किया अपने अपनी ज्ञान की मर्यादा तो सदाचार में लोग लोग देखा देखी पालंग कर लेते हैं लेकिं बहिंद आपने डूसरे का हित नहीं कर रहा हो दिंगत कर रहा हो कोई दिकत नहीं देव घृत कर साथ इन जांगो गोगा कまず देव परत्दो weitere न कहुं比 यक्ष बन जाओगे गंदर बन जाओगे और चत्रगति की याद रहा है कौन के लिए रहा है सुब करने वाले के लिए पुन्य वालों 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 के लिए पुन् और श्रौनें नहीं सवर्गों में भी नहीं जाएं। धेगती तो जाएं। इसावधान कर रहा है। अनमोयम तम न्यान नंत अवलम अवलवली यान सभाव के अनवोध न करो तो इंद्री भी से मिलियम सयं। कि सैंथ कि पापों से जम्आ विसे चरन सहा उभन अरे आत्म चारित को अपना उभनद में तरहने 20 गयार खरोग मतना नêmes अनमोध न्यान फिल्यम ज्यान सबाव की अनमोध न से जितने सेशकर्में वह भी भिला जाए जम विसे चरण सहा वगवन्व अनमोध न्यान अपने चारित्र को अपना विसे बनाओ अपने अंतर में ग्यान रवनाता को अपना विसे बना अपने ग्यायक तक्तिकी जो सुरत प्रितिती में ग्यायक मुवान आत्मा इसा जो इसमान रड़ेता है इस चारित्र इस ग्यान की अन्वोधना को अपना विसे बना यह ग्यान की अन्वोधना ही कर्मों को छे कर सकती है इसके अलावा तीन लोग में कोई कर्मों को छे करने में सामध या चारित्र को अपना पिशे बना चारित्र खलू धम्मो चारित्र धर्म का मूद है कौन सा बाला कौन सा बाला चारित्र भात्म चारित्र निश्य चारित्र जिस निश्य चारित्र की प्रक्रट्टा होने से बेवार चारित्र सहच पलता है वो निश्य चारित्र खलू धंबो आचारवववन सूत्र दिया चारित्र खलू धंबो चारित्र ही जीब का सुभाव है धर्म है इसलिए आचारवववन तारण स्वामी कह रहा है जम विसे च करो न्यानम न्यान सोयम सुरम्चा रम्णम ज्ञान से ज्ञान में अपना सोयम का सुभाव सूर समान प्रकाशमान हो रहा है इसमें रमणतो करो बाधस बिल्यम सोयम जितनी भी कर्मों की बाधा है जितनी भी कसाय की बाधा है आत्म ध्यान में आत्म सुम्रण में आत्म रमण राग भाव चलते हैं, आत्मा का ध्यान नहीं लगता, आत्मा का चिंतन नहीं होता, आत्म तत्त, भहिया कहने सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन आत्मा की दिश्थी प्रकट नहीं होती, आचार वं केर, बाधस, विलियम, सोयम, सारी बाधाये मिलाएंगी सोय ज़ो जान जान चूराम पर इंदर प्रकासित हो रहे तेख सो अब एक और Tuska Prakat तो करो मैं अपर यहां और प्रस्ष्ण करें गृर्वा जब जान सुखा की रहाँ जाएगी तो फिर जां रहे गए fuzzy than सब्सक्मां कि ब्रेदा कोई रिमойти सकता है मैं कि अब है आपन क्या चाहते है कि बादा बिला जाये फिर ग््यान सब्सक्राइब करें यह इस है अगरेखर cathChat धर सारें कि बादा बला जाएום महस् Saara कर्मों को बन्तिं बिला जाए सारे इंद्री विसे बिला जाए सब भूख प्यास सब खतम हो जाए सारे दुकान, मकान, पत्र प्रिवास सब छूड़ जाए तब क्या करेंगे भी या पहले सारी बादा अड़ जाए फिर हम आत्म में जाएंगे आचार भग्वन केते हैं पहले आत्म में जाओगे तब सारी माधाएं अपनी गाड़ी रिवर्स गेर में चलती है सीधी चलती ही नहीं अपर हमेजा रिवर्स गेर डालते हैं और फूल एक्सिलेटर देते हैं और फिर कहते हैं गाड़ी उल्टी क्यों चल रही है गाड़ी सीधी चलाओ तो, रिवर्स गेर तो निकालो उसमें से, मिठ्या मानता हूँ का अंकोड़न तो निकालो, भगवान कह रहा है कि अपने ज्ञान सुमा में रवण करोगे तो बादा बिलाई, और अपने इंतियार कर रहा है, वह पेले कर्मों की बादा बिला जाए, प आत्मा का लिभव करें, सोते सोते, ना, अले भगवान आत्मा, आचायर गववन का कहना है, यह ज्ञान रवणता करोगे तो कर्म बिलाएंगे, खर बिलाने के इंतियार मत करो, ज्यायक सभाव में रवण करो, आत्मा का पुरशाद ग्रण करो, तो कर्मों का छे होगा, अनन्त न्यान रवणन, अरे समस्त बाधाओं से रहे, अपने अनन्त ग्यान में रवणता करो, चर्णम सोयम स सुतम, अपना सोयम का चारित्र ही अपने लिए उपादे है, स्वाचारित्र के अलावा, आत्र रवणता गड़ावा, और कोई धर्म, यह सीका, देखो यह विचलित्ता बताके, इन नाना प्रकार कर्णामों की बिशेष्टा बताके, यह सित्र करवाना चाहरा है, क्या, अव्वावाय अनन्त न्यान रवणता, जो सारी वाधाओं से मुक्त है, जहां कोई वाधा नहीं है, वो अपने अव्यावाद, अनन्त ग्यान सभाव अपने पास है, रवणनम, उसमें रवणता करो न, क्या है अव्यावाद ग्यान सभाव में रवणता, लगए चैनम, सोयम, सासुतम, वो अपना सोयम का चारित्र है, अपने बादा रहे, ग्यान सभाव में रवणता करना ही अपना चारित्र है, और कोई दूसरा चारित्र नहीं है यहीं जब एसे निच्चे ज्ञान में उइंग आफिर पति होती है तो वचा इसे जसरीव अपने अप्पिण है। वचा जहीं है दिखाना नहीं पड़ता है है अपन उड्टा चलते हैं अपन वहार का स्यम दिखाते हैं तो अंतर का स्यम प्रकट पर्हा क्यों कि एह में इतनी बुद्षी लग जाती है मानकसाय में इतनी बुद्धी लग जाती है कि जो बुद्धी तत्य चिंतनम में लगना चाहिए वो बुद्धी में। क Chili अच्छारववन कीकर देह का बोद तूटना सयम म।रोब अपन केते हैं देहे की समाल करना कितना अंतर है मन वचन काय का बोध तूटना इसका नम सयम जब तेरी दिश्टी इन परपदार्तों से मन वचन काय के परेड़मन से परेड़ के अपने स्वाचारिक्र में आती हैं देहे के बोध तूटने का नम सयम कहा अपन क्या करना चाहते हैं देहे को अपने अनुसार परेड़ में तराना क्या खिलाना क्या पिलाना वो तसमय की युक्ता से नहीं हो रहा वो पंदी की वज़े से नहीं मिल रहा वो तो हम खिला रहा है हम पिला रहा है हम पहना रहा है हम हम भूख सेहन कर रहा है, हम प्यास सेहन कर रहा है, हम अबवास कर रहा है, हम सोला कर रहा है, हम जो जो कर रहा है, वो सब हम ही कर रहा है, फिर होता क्या है, फिर ये सिद्धान कहा गया, होता सोयम जगर, ये कहां गया, अच्छा एक पाप करते समय सब सोतंत्र होता है, उपन् असुप करियान करत था हमें फ़ी सब सदंद रोता है क्योंकि पाप न लग जाए पाप को यह अपने साथ लखना न नहीं चाहता इसले रहे सर्वख वोबनने का है सारा पाप सदंद है हमें इसका दोस्त नहीं चाहिए कि पुणन का ऊदेता हमें चाहिए तुमन आप justement चाहिए हमें तो मेरि यह शुक्रियां कि घरा हमने पुणन के करता सुक्रिणा परण हम आप आपके करता सर्वा बगवान का Work on उनने देखा कि इसके हैं यह दो topics शर्चना प्लाउम कर दो कि अग्रतेने कि उन्हें होगा लहां दो वातने नहीं होगा एक सतव होगा अप्यावाद सभी बादान से रहे अपने Gegen चरणम सवयम सुथा सदम वही सुयम का सुधचार्थ है इसके अलावा कोई दूसा चार्थ नएगर में सची शद्धा तो करो कम से कम एक दिन यादी आज तुम सुधचार्थ की सरद्धा करोगे तो कभी भविष में तुमें सुधचार्थ प्रकड हो सकता है तो यदि तुम आज ही असुद्धिचारत पी शद्धा कर लोगे तो तुमाई शद्धा मित्ध्य हो जाएगी जीवन में तुम्हें कभी सुद्धिचारत होने वाला इसलिए कहते हैं कि द्रवलिंग भावलिंग आगम और परमागम जिनेन वगवान की वाणी क्या है इसको पहचानो और उसके बाद निर्णे करो कि क्या सही है और जाज भाईया अपने मन से देखा देखी यदि निर्णे कर लिए गए दुनिया को देखके भेड़ चाल में अ सpare Hindi music दौर टारणै की मानलो स्रीप आचार तारण सवी में पे तह। और किसी पर नहीं तो आपनी्ट सवीं पर टाए कोंदिकोंद आचार चार पर तो है यगदी देपर परतो है कुल्धिदी तो है अनृतां चंजी पूझो यह चार्णि पूझण योग कौन सा अव्या-वाई-अनंत-ध्या-न्या-त्रम्नम् जो समस्त बाधाउं से रहे अपने ज्ञान सभाव की रमणता देता है अपने ज्anza ग्यायक सभाव की रमणता में रत होना चर्णम सोयम सासुतम इसका नाम है सोयम का चारित इसको सम्मेख चारित केते हैं तो इस सम्मेख चारित की निर्माण का कारण सच्चे शरद्धा तो जगा दो गुवाना परीब्रमन मिढ जाएगा अनंत काल का परीब्रमन मिढ जाएगा सच्च चाहर्द्र की शरद्र भी प्रखट करने की बात बहुत उची है जफ्सक्रणाज की होगा सच्छोपों तो तुम कभी मिठ्यळा दहीं जाओगे गरी सिकल्य ओप्ते चल तप्ञ से है तुम आडशार्द्र से बज़गांगry तो समय swell अंतर आत्मा का एक जटका लग्या तुम्हें, हमारा स्रद्धान गुण फलट गए अपनी सौचेतन शक्ति की ओर, अपने गुरुदेप की वाणी को सीकार करके, अजि तुम निज खान लोट आए अपने अंतर आत्मा के पास, वह यह कल्यान हो जाएगा, अपने अंतर आत् काई की, अववा वाह है, पादा रहे, उनसी पादा मेरे आत्मा में, अच्छा बता रहे, आखरी एक मिनिट बचा रहा है, काई की बादा है, अव्या वाह है, कोई बादा नहीं आत्मा को, जब तक अपन को सोर नहीं देखें, तब तक ही लग रहा है कि आत्मा में बादा है, आत्मा में कर्म है, लेकि बहिया, आत्मा से कर्म को सो दूर है, आत्मा से ये सारे कर्म, ये सारे आवरण को सो दूर है, आत्मा सदे निरावरण है, इसलिए आचारवर्मन ने बहुत सुनिंदा सब्दों का अपयोग करके कह अव्या वाह है। ऑदा रहे थे वो मेरा सुभाः। उसमें मेरा चीज नःंत- ज्यान में रवनता तो करो। क्या है या अनन्त-ज्यान की रवनता। पहускаемे चर्णम् सोयं सास उतम यह तुम्मारा स्ोयम का चैने सा स सुतम मेरा स्यम को चम आते हैं विस्वास करने की भर बात है आचार वगन्त की वाणी शद्धा जगाने के लिए है तत्ति की श्रद्धा वस्तु सभाव की श्रद्धा यथार्थ का बोध कराने के लिए है तो जब आचायर वग्मतों की वाणी से यथार्थ का बोध होता है जब मुक्ति की प्राप्ति जीवन को इसे व्यर्त मत गवाना इतना केके पूरा कर रहा है मिसे कल आपने सूत्र ले लेंगे जीवन को व्यर्त मत गवाना कम से कम प्या आगे ना वड़ पाओ चारितर खुद धार ना कर पाओ तो प्या सच्ची श्रद्धा को तो मत खोड़ा याद रखना सच्ची जो से सिर्फ सच्ची श्रद्धा बचा सकती ही बस। चरासा भी मिध्या परिणाम और सोड़ी सी मिध्या श्रद्धा भईया वहां ले जाएगी जहां से निकलने का कोई रास्ता है। इसलिए अपनी आत्मा की सुरक्षा करनता चाहते हो तो पहले अपनी श्रद्धा बचा हो। जहां श्रद्धा की सुरक्षा होगी फिर वहां ज्यान की सुरक्षा वहना प्रानव भईया जहां ज्यान की सुरक्षा होगी वहां सच्चा चार्टर पता लगेगा। लगों कियों कि जहां ज्यान रवन करता है। उस रवनता का नाम ही चारत है। मेरी ज्ञान परपदार्त में रवन करता है तो मिठ्याचारित चाहिए पुंद हो चाहिए पाप मेरी ज्ञान स्वा अनन्चतुष्टे में रवन करता है अपनी ज्यायक सवा में रवन करता है सम्मिक्चारित इसलिए पर गेंव से भिन अपने ज्यायक करत की सुरत प्रकड़ों इसलिए आचार मुवन की माणि इस चोविस स्थाना इन 24 स्थानों से मुख्त करके इस आत्मा को परमात्मा परंपत की प्राप्पी कराने वाला है अपन अपन सब भब जीवों के धर्ले में एसे अबने जीवन में चारित्रार्थ हो अपनी आत्म प्रतीति का में इसे बने इनी मंगल भावनाव के साथ ऊधिया अचार मुवन का लदा आन।